Hello friends, recipe Pitara channel में मैं रंजू जी आप सबका स्वागत करती हूँ। आज हम बनाएँगे बहुत ही स्वादिष्ट, बहुत ही जल्दी बन जाने वाला और बहुत ही खास आलू का हलवा। तो आलू का हलवा बनाने के लिए हमने तीन उबले हुए आलू लिए हैं, वज़न से 250 ग्राम होंगे। तो हलवा बनाने से एक घंटा पहले आलू को उबाल करके ठंडा कर लें ताकि कद्दूकस करने में आसानी हो सके। तो देखिए इस तरह से हम आलूओं को कद्दूकस कर लेंगे। आलूओं को कद्दूकस करना बेहद ज़रूरी होता है क्योंकि इससे आलू में कोई भी गुठलियाँ नहीं रह जाती है। तो हलवा बनाने के लिए हमें कद्दूकस किया हुआ आलू ही लेना ज़रूरी है। मैश करके लेंगे तो कुछ न कुछ गुठलियाँ छूट जाएँगी, तो मैश हमें बिल्कुल भी नहीं करना है। तो आलू को हमने कद्दूकस करके ले लिया है। अब कोई भी कढ़ाई लेंगे और उसमें दो बड़े चम्मच घी डाल करके गर्म होने के लिए रख देंगे। तो घी हमको देसी घी लेना है, इसलिए आलू का हलवा हम व्रत में बना रहे हैं। आलू का हलवा व्रत की खास रेसिपी होती है। व्रत में तो हम अनेकों प्रकार के व्यंजन बना करके खा सकते हैं, किंतु उसमें सबसे ज़्यादा खास होता है आलू का हलवा। क्योंकि अभी व्रत का सीज़न चल रहा है तो इसलिए हम आपके साथ व्रत की रेसिपी शेयर कर रहे हैं। तो घी भी लगभग गर्म हो चुका है। अभी हम इसमें कद्दूकस किया हुआ आलू डाल करके घी में भूनेंगे। भूनने का process medium to low flame पर ही होना चाहिए। तो आलू को हम अभी दो से तीन मिनट तक भुनेंगे। तो दो से तीन मिनट हो गए हैं और आलू भून करके रेडी हो गया है। तो अभी हमने दो से तीन चम्मच दूध में केसर के कुछ धागे को भिगो करके रखा था, तो अभी हम उसे आलू में ऐड कर देंगे। इससे क्या होगा कि आलू के हलवे का कलर बहुत अच्छा आता है। यह पूरी तरह से ऑप्शनल है, अगर आप चाहें तो डालें, नहीं चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं। और इसके बाद हम 100 ग्राम के लगभग चीनी डाल देंगे, क्योंकि हमने 250 ग्राम आलू लिया था तो 100 ग्राम चीनी डाल देंगे। या मिठास को आप अपने हिसाब से भी रख सकते हैं। तो चीनी डालने पर थोड़ा सा आलू लिक्विड सा हो जाता है, गीला हो जाता है, तो हमें सूखा बनाना है। अगर आप चाहें तो अपने मनपसंद से कोई भी ड्राई फ्रूट्स इसी टाइम पर हलवे में ऐड भी कर सकते हैं। तो जब तक आलू का हलवा बन करके रेडी हो रहा है तब तक रेसिपी पिटारा चैनल को सब्सक्राइब करें और पास के बेल आइकन के घंटे को प्रेस कर आल बटन को क्लिक करें ताकि मेरे वीडियो की हर नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंच सके। तो हलवा बन करके तैयार हो चुका है। इसमें हम चुटकी भर इलायची पाउडर ऐड कर देंगे। तो हमने साबुत इलायची को चीनी के साथ पीस करके तैयार किया है, इसलिए इलायची पाउडर का कलर सफ़ेद है।
तो इससे आप बिल्कुल भी घबराएँ नहीं। देखिए हलवे का कलर भी कितना अच्छा आया है और हमने जो दूध ऐड किया था, चीनी ऐड किया था, उससे लिक्विड बन गया था, वो भी पूरी तरह से सूख गया है। तो हलवे की इस रेसिपी को आप आने वाले किसी भी व्रत में बना करके खा सकते हैं। तो हलवा बन करके रेडी हो गया है। अब इसे हम किसी भी सर्विंग प्लेट में ट्रांसफ़र कर लें और कुछ कटे हुए पिस्ता लिए हैं हमने, पिस्ता से डेकोरेट कर देंगे और हलवे का टेस्ट कई गुना ज़्यादा बढ़ाने के लिए फ्रिज में एक घंटा ठंडा करने के बाद खाएँ। तो यह रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा।